नमस्कार, तो आप स्किन की बीमारियों से परेशान हैं, स्किन या चर्म रोग जिसको हम बोलते हैं आयुर्वेद में, जिसको त्वक रोग या कुष्ठ भी बोलते हैं, उनसे परेशान हैं, जैसे कि सोराइसिस, एक्जिमा या बहुत सारे आपको पिंपल्स आने लग गए हैं, चमड़ी की कोई ना कोई आपको बीमारी हो गई है, ठीक है। फिर वहाँ पे आपको खुजली होती हो, जलन होता हो, पस निकलता हो, ऐसे ऐसे घसते हो तो स्केल्स निकलते हो, कोई भी स्किन की बीमारी हो तो आप कुछ ना कुछ उसके लिए इलाज करते हैं। होम रेमेडीज़ कई बार करते हैं, कई बार आयुर्वेद, यूनानी, एलोपैथी, होम्योपैथी, सिद्धा, ऐसे बहुत कुछ करते हैं। पर आपने एक चीज़ नोटिस की होगी कि कई बार सब इलाज करने के बाद भी आपको आराम मिलता नहीं और आप कंफ्यूज हो जाते हो कि भाई ये बीमारी हो क्यों रही है, ऐसा क्या हो गया है कि मैं दवा भी खा रहा हूँ, सब कुछ फॉलो कर रहा हूँ, पर मेरी बीमारी ठीक नहीं हो रही है। अगर ये आपके मन में डाउट है तो आज हम 10 चीज़ों के बारे में जानेंगे जो कि आपको बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए। जी हाँ, टोटल अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि अगर ये 10 चीज़ें आपके डाइट में हैं तो आपको चर्म रोग जरूर होगा ही होगा, या अगर हुआ है तो वो ठीक होने नहीं मिलेगा। तो वो 10 चीज़ें कौन सी है जानेंगे इस वीडियो में। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Mishraveda में। मैं हूं dr arun mishra और मैंने आयुर्वेद में एमडी की पढ़ाई की है और मैं मुंबई में प्रैक्टिस करता हूं। कुछ दिनों पहले मैं ये बुक पढ़ रहा था, ठीक है। ये बुक आप देखेंगे तो अगर इस बुक की कुछ फोटोज़ मैं आपको दिखाता हूँ, आप में से जो सेंसिटिव लोग हैं वो यहाँ से ये वीडियो को थोड़ा स्किप करना। तो इस वीडियोस के अगर आप फोटोज़ देखेंगे तो हो सकता है आप खाना भी ना खाएं, आप सोचेंगे कि बाप रे इतनी सारी स्किन की बीमारियाँ होती हैं, इतने सारे चर्म रोग होते हैं। तो जी हाँ, स्किन की अनलिमिटेड बीमारियाँ होती हैं और उनके कारण है हमारे खान पान की गलतियाँ। आप चाहे अष्टांग हृदय पढ़ें, अष्टांग संग्रह पढ़ें, चरक संहिता पढ़ें, सुश्रुत संहिता पढ़ें, कोई भी आयुर्वेद की संहिता पढ़ेंगे तो उसमें वो विरुद्ध अन्न पानानी ऐसे करके शब्द बोलते हैं कि विरुद्ध आहार या ऐसे फूड आइटम्स जो कि आपके शरीर में खून को खराब करते हैं वो आपको चर्म रोग जरूर पैदा करेंगे, स्किन की बीमारियां जरूर पैदा करेंगे। और अगर आपको वो बीमारियां हो गई हैं और फिर भी उन चीज़ों को आपने खाना चालू रखा तो कितना भी इलाज कर लो आपको फ़ायदा होगा नहीं। तो चलिए वो 10 चीज़ें हैं कौन सी जानते हैं। नंबर 1, सबसे पहली चीज़ है उड़द। जी हाँ, उड़द जिसको कि ब्लैक ग्राम भी कहते हैं। आप में से बहुत सारे लोग उड़द खाते होंगे। अभी ठंडियों का मौसम चल रहा है तो भर भर के लोग उड़द का वड़ा, जिसको कि मेंदू वड़ा बोलते हैं, साउथ में बहुत सारा खाते हैं। मेरा तो एक टाइम पे फेवरेट होता था, रोज़ नाश्ते में मैं मेंदू वड़ा और इडली खाता था। तो उड़द का वड़ा, उड़द की दाल, या फिर गुजरात में उड़द का एक स्वीट बनता है अड़दिया जिसको बोलते हैं, ठीक। कई लोग उड़द के लड्डू बनाकर खाते हैं। तो ठंडियों के मौसम में एज अ टॉनिक उड़द बहुत सारे लोग खाते हैं। पर अगर आपको चर्म रोग है तब आपको उड़द बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए। क्यों नहीं खाना चाहिए?
देखिए, जितने भी स्किन डिसऑर्डर होते हैं उसमें सबसे मेन कारण होता है स्किन डिसऑर्डर होने का। वैसे तो आयुर्वेद में सात मेन चीज़ें खराब होने के बारे में बोली है कि वात, पित्त, कफ, ये तीनों दोष खराब हो जाते हैं और बाकी चार चीज़ें भी खराब होती हैं, जैसे कि त्वक है, लसिका है, रक्त है, मांस है, ऐसी चीज़ें। बट सबसे मेन कारण आपके स्किन का खराब होने का है रक्त धातु। रक्त धातु मतलब आपका जो खून है, जो आपका ब्लड है, या गुजराती में जिसे लोही बोलते हैं, तो ये जब जब खराब होगा या आपका खून जब जब खराब होगा तब तब आपको बहुत सारे चर्म रोग देखने मिलेंगे। वो फिर फंगस इन्फेक्शन हो सकते हैं, या फिर आपको सोराइसिस हो सकता है, एक्जिमा हो सकता है, डैंड्रफ हो सकता है, पिंपल्स हो सकते हैं, कोई भी टाइप का स्किन डिसऑर्डर आपको हो सकता है। तो ऐसे में जब आप उड़द की प्रॉपर्टीज़ पढ़ेंगे तो ये क्या है, ये वात के लिए बहुत अच्छा है, बट ये कफ पित्त को बढ़ा देता है और शरीर में जलन पैदा करने का काम करता है। साथ ही साथ ये रक्त धातु को कहीं ना कहीं खराब करता है। इसलिए अगर आपको चर्म रोग है, स्किन का कोई भी बीमारी है, उड़द के आइटम जैसे कि उड़द का मेंदू वड़ा या फिर उड़द की जो भी दाल वाल है वो आपको टोटली अवॉइड करना चाहिए, आपके लिए अच्छे नहीं है। नंबर दो, दही। जी हाँ, दही जिसको कि कर्ड भी कहा जाता है, वो बहुत सारे लोगों का फेवरेट होगा और कई सारे लोग तो बिना दही का खाना ही नहीं खाते, जैसे कि गुजरात में या फिर हरियाणा, पंजाब, इस जगह पे, या साउथ में बहुत सारे लोगों की प्रैक्टिस है कि डेली कर्ड राइस मतलब चावल के साथ दही खाना। पंजाब, हरियाणा, दिल्ली साइड में आप जाएंगे तो वहाँ पे दही के साथ पराठा खाने की आदत है, ठीक। तो दही बहुत सारे लोग खाना पसंद करते हैं, डेफिनेटली खाने का स्वाद बढ़ा देता है। बट अगर आपको चर्म रोग है, कोई भी टाइप की स्किन रिलेटेड बीमारी है, तो आपके लिए दही अच्छा नहीं है। क्यों? क्योंकि दही की जब आप प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे तो ये भी क्या करता है, कफ और पित्त को बढ़ा देता है। मैक्सिमम कफ पित्त बढ़ाने वाले आइटम स्किन के लिए अच्छे आयुर्वेद में नहीं माने गए हैं। तीन दोष होते हैं, वात, पित्त, कफ। इसमें से जो कफ और पित्त बढ़ाने वाली चीज़ें होंगी वो स्किन के लिए उतनी अच्छी है नहीं। तो दही जो है उसके साइड इफेक्ट्स बोलते हुए आयुर्वेद में सात बीमारियां बोली हैं, जिसमें से दो मेन बीमारी बोली है, विसर्प और कुष्ठ। विसर्प मतलब ऐसे स्किन डिसऑर्डर जो कि बहुत तेजी से शरीर में फैलते हैं। आप देखोगे कि एक दिन यहाँ खुजली हो रही थी, दो तीन दिन में पूरे शरीर में फैल गया, या छोटे छोटे पिंपल्स आए थे, छोटे छोटे आपको पस वाले आपको फोड़ियाँ होने लग गई थी, अब वो पूरे शरीर में फैल गया, वैसी बीमारी। या फिर लंबे समय तक होने वाले जितने भी पिंपल्स हैं, लंबे समय तक होने वाले जितने भी खुजली है, जितने भी फंगस इन्फेक्शन है, लेडीज़ के जो प्राइवेट पार्ट में इन्फेक्शंस होता है, ऐसे बहुत सारी बीमारियां दही के खाने से होती है। क्यों? क्योंकि दही का अति सेवन, स्पेशली अगर आप खट्टा दही खा रहे हैं तो आपके ब्लड को ख़राब करता है। आयुर्वेद में दही को रोज़ खाना मना है। बहुत सारे लोग दही को एज अ टॉनिक समझते हैं कि भाई डेली खाना चाहिए, लैक्टोबैसिलस है, पेट के लिए अच्छा है, गुड बैक्टीरिया है, बट आयुर्वेद में दही डेली खाना मना है। हफ्ते में एक या दो बार तक दही ठीक है। स्पेशली अगर आप रात में दही खा रहे हैं तो वो आपको तकलीफ करेगा।
क्योंकि दही खाने से आपके जो सिस्टम है वो ब्लॉक होते हैं, ठीक, जिसको स्रोतो अवरोध बोला है, या आयुर्वेद में दही को अभिसंधि एक संस्कृत शब्द है। अभिसंधि शब्द का मतलब होता है जो सिस्टम को ब्लॉक करता है। तो अगर आप दही खा रहे हैं आपका सिस्टम ब्लॉक होगा और आपकी स्किन की बीमारी बढ़ जाएगी। तो किसी भी टाइप के चर्म रोग में दही खाना आपके लिए अच्छा है नहीं। नंबर तीन, फिश। फिश, जी हाँ, जिसको कि मछली बोलते हैं। मछली बहुत सारे लोगों को पसंद होती है, खास करके जैसे मैं मुंबई में रहता हूँ तो मुंबई में जो कोकण के साइड में रहने वाले लोग हैं या जिनको कोकणी बोलते हैं, या कई लोग हैं जो कि फ़िश समुद्र के आसपास रहते हैं और फ़िश खाना बहुत पसंद करते हैं। अब जैसे हमारे बंगाल के कई पेशेंट हैं तो उनको एसिडिटी या स्किन के बहुत सारी बीमारियां उस जगह पे देखने मिलती है। वहाँ पे एक कॉमन प्रैक्टिस है कि डेली मछली खाना, या वहाँ तो दिन में, रात में या हफ्ते में एटलीस्ट तीन से चार बार तो मछली उनके डाइट में होती ही होती है। अब जो फिश होती है उसके भी जब आप गुणधर्म पढ़ेंगे तो वो कफ और पित्त ये दो चीज़ों को बढ़ा देती है और ब्लड को विशिएट करती है, स्पेशली अगर समुद्र वाली मछली है तो। तो अगर आप फिश खा रहे हैं और आपको चर्म रोग है, चाहे वो फिश करी हो या सूखी फिश हो या किसी भी फॉर्म में मछली खाना आपके शरीर को तकलीफ करेगा, आपकी स्किन डिसऑर्डर को बढ़ा देगा। अब इन सारे आइटम्स के साथ होता क्या है कि आपके पेट में जाते हैं, जो आपका आमाशय होता है, जो आपका स्टमक होता है, वहाँ पर जाके स्पेशली ये कफ और पित्त ये दो चीज़ों को विशिएट कर देते हैं, या ये चीज़ें शरीर में जलन पैदा करने का काम करते हैं। अगर आम बोलचाल की भाषा में बात करें, ये आपके खून को एसिडिक बना देते हैं और आपका ब्लड जितना ज़्यादा एसिडिक होगा या जितना ज़्यादा आपको अम्ल पित्त जलन पैदा होगा उतना स्किन डिसऑर्डर बढ़ेगा। तो फिश खाना भी स्किन डिसऑर्डर में आपके लिए अच्छा है नहीं, अगर आप उसे ठीक करना चाहते हो तो। नंबर चार, तिल। जी हाँ, अभी मकर संक्रांति का मौसम आएगा जनवरी में और बहुत सारे लोग तिल खाना पसंद करेंगे। तो तिल के चाहे वो लड्डू हो या तिल का तेल हो, तिल जो है वो बहुत अच्छा आइटम है वात वालों के लिए या मालिश वालिश के लिए तक तो वो अच्छा है। बट ऐसे लोग जिनको चर्म रोग है, स्किन की बीमारी है, अगर वो तिल के लड्डू या तिल की जो गजक वजक मिलती है ऐसी चीज़ें खाते हैं या तिल के तेल को बहुत ज़्यादा यूज़ खाने में करते हैं तो वो भी आपके स्किन के लिए अच्छा नहीं है, वो आपके चर्म रोग को बढ़ाने का काम करेगा। नंबर पाँच, उसका नाम है तक्र। तक्र, जी हाँ, जिसे कि हम छाछ या फिर बहुत बार बटर मिल्क भी बोलते हैं। अब बटर मिल्क बहुत अच्छी चीज़ है, सब लोग खाते पीते हैं, डाइजेशन वाइजेशन के लिए अच्छे हैं। बट अगर छाछ आपको डेली लेने की आदत है, स्पेशली खट्टी छाछ कई जगह पी जाती है कि रात की छाछ सुबह पीते हैं, गुजरात में जैसे कि शाम को खिचड़ी और छाछ, ये दो बहुत ही कॉमन पैटर्न है लेने का, ठीक। तो छाछ अगर आपको चर्म रोग हो, चाहे वो किसी भी टाइप का फंगस इन्फेक्शन हुआ हो या किसी भी टाइप का आपको सोराइसिस, डैंड्रफ कुछ भी तकलीफ हो, ऐसे में आपको छाछ अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि ये भी आपके रक्त धातु को खराब करने का काम करता है।
और सुश्रुत संहिता तो आप पढ़ेंगे तो उसमें तो एक श्लोक आया है, नैवम तक्रम छते दद्याद न उष्ण काले न दुर्बले न मूर्छा भ्रमदाहेशु न रोगे रक्त पैत्तिके। रक्त और पित्त मतलब आपके रक्त के अंदर अगर कुछ भी तकलीफ है तब आपके लिए तक्र अच्छा है नहीं। नंबर छः, आप में से ऐसे लोग जिनको मूली बहुत ज़्यादा पसंद है, जी हाँ, मूली आराम से अभी ये ठंडियों के मौसम में बहुत ज़्यादा मिलती है। आप बोलोगे कुछ छोड़ोगे भी क्या आज के दिन के लिए? मूली, छोटी वाली मूली अच्छी है खाने के लिए, बट जो मार्केट में इतनी लंबी लंबी बड़ी बड़ी मूली मिलती है, या जो मूली साइज में जितनी ज़्यादा बड़ी रहेगी उतने ज़्यादा वो आपके दोषों को ख़राब करेगी। तो ऐसे में अगर आपको चर्म रोग है तो डेली मूली खाना आपको अवॉइड करना चाहिए। स्पेशली अगर आप बड़ी मूली खा रहे हैं, छोटी वाली मूली जो मिलती हो एक टाइम पे चल जाएगा, बट पुरानी मूली है या मूली का साइज़ बहुत बड़ा है तो वो भी आयुर्वेद में खास करके जो चरक संहिता है जो कि ट्रीटमेंट में सबसे बेस्ट मानी जाती है आयुर्वेद में, उसके चरक संहिता के जो चैप्टर नंबर सेवन है उसमें इन चीज़ों को मना किया गया है। सातवीं चीज़ है गुड़। गुड़ जिसको कि जैगरी भी बोलते हैं। अब ये गुड़ बहुत सारे लोगों को पसंद होता है। कई लोग तो सोचते हैं कि खाना खाने के बाद ना गुड़ खाना बहुत अच्छा होता है क्योंकि उससे खाना हजम हो जाता है। जी नहीं, आयुर्वेद में ऐसे बिल्कुल भी नहीं लिखा है कि खाना खाने के बाद गुड़ खाओ। गुड़ बाय नेचर मीठा होता है और मीठी चीज़ें हमेशा खाना खाने के पहले बोली गई है खाने के लिए, ठीक। तो अगर आपको स्किन की बीमारी है, गुड़ आपके शरीर में दो चीज़ों को सबसे ज़्यादा बढ़ाएगा, एक है कफ और दूसरा है कृमि। कफ मतलब जो सर्दी खांसी वाला कफ है वो नहीं, जो भी शरीर में एक्स्ट्रा गीलापन है, इसलिए देखो गुड़ उड़ खाने से यूरिन कई लोगों को ज़्यादा होने लग जाता है, तो एक्स्ट्रा गीलापन बढ़ाने का काम आपके शरीर में गुड़ करेगा। और जो कृमि होते हैं, जो वर्म्स होते हैं, उनको भी गुड़ बढ़ाने का काम करता है। अब गुड़ मतलब ये शक्कर वक्कर ये सब इसके अंदर आ गया, ठीक। तो ऐसे लोग जो कि बहुत ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं, खाने के बाद गुड़ या चॉकलेट या कुछ ना कुछ स्वीट खाना पसंद करते हैं, और अगर आपको स्किन की बीमारी है तो वो आपको चीज़ अवॉइड करना चाहिए। किसी भी तरह का आपको स्किन डिसऑर्डर है तब गुड़ खाना आपके लिए अच्छा नहीं है। चाहे कोई कुछ भी बोले कि गुड़ तो हेल्दी होता है, प्योर होता है, ऐसा होता है वैसा होता है, आयुर्वेद स्किन डिसऑर्डर में गुड़ खाने से मना करता है। आठवीं चीज़ है, उसका नाम है सूरण। जी हाँ, सूरण की सब्जी बहुत सारे लोग खाते होंगे, स्पेशली नॉर्थ में बहुत ज़्यादा ये खाया जाता है, जिसके, जिसको कि एलिफेंट फूट याम ऐसे भी कहा जाता है। अब ये सूरण की सब्जी पाइल्स के लिए तो बहुत अच्छी है, बट स्किन रिलेटेड बीमारियों में, ब्लीडिंग रिलेटेड डिसऑर्डर में, या आपको अगर खुजली उजली होती है तो ऐसे में सूरन की सब्जी आपको डाइट में कभी यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये आपके खून के अंदर की गर्मी को और बढ़ा देगी और आपका चर्म रोग और कई गुना ज़्यादा बढ़ जाएगा।
नंबर नौ, वो है कुलत। जी हाँ, कुलत, जिसको कि हॉर्स ग्राम भी कहा जाता है, मराठी में कुड़ित बोलते हैं, गुजराती में कड़थी भी बोलते हैं। तो ये जो कुलथ की दाल होती है, ये अश्मरी मतलब जिनको स्टोन हुआ है उनके लिए तो बहुत अच्छी है, बट जिन लोगों को एसिडिटी होती है, जिन लोगों को चर्म रोग की तकलीफ है, या बॉडी में कहीं भी जलन, खुजली, पस निकलना या फिर डैंड्रफ वेंड्रफ जैसी तकलीफ है, ऐसी सारी कंडीशंस में कुलथ की दाल भी खाना आपके लिए अच्छी नहीं है, क्योंकि ये भी आपकी तकलीफ को बढ़ा देगी। और दसवीं और सबसे लास्ट जो चीज़ है वो है दूध। बहुत सारे लोग जिनको चर्म रोग होता है, खुजली उजली होती रहती है, वो लोग सोचते हैं कि दूध पियेंगे तो अच्छा रहेगा। स्पेशली बहुत सारे लोग को आदत होती है रात में सोने से पहले दूध पीने की। तो अगर आपको स्किन की बीमारी है तो ऐसे में शीर, जी हाँ, दूध को संस्कृत में शीर कहा जाता है, दूध पीना मना है, चाहे वो गाय का हो, भैंस का हो, बकरी का हो, ऊँटनी का हो, किसी का भी दूध हो, वो पीना आपको तकलीफ बढ़ा देगा, क्योंकि दूध पीने से भी आपके शरीर में कफ का प्रकोप होगा, जिससे कि आपका स्किन डिसऑर्डर और बढ़ जाएगा। तो अगर आपको किसी भी तरह का चर्म रोग है तो ये जो दस आइटम बोले हैं ये चीज़ें अवॉइड कीजिए, आप अगर चाहते हैं आपकी बीमारी जल्दी ठीक हो तो। और ना अगर आप ये चीज़ें, ये जो दस चीज़ें बोले वो खा रहे हैं, उसके साथ फिर चाहे आप आयुर्वेद, होम्योपैथ, यूनानी, सिद्धा, एलोपैथी, एक्यूपंक्चर, एक्यूप्रेशर, जो कुछ भी चाइनीज़ वाइनीज़ ले रहे हो, आपको फ़ायदा नहीं होगा। और आप देखते होंगे कि बार बार आपको चर्म रोग रिपीटेड आपको हो रहा है। तो ऐसे कंडीशन में ये दस चीज़ों को अवॉइड कीजिए और आप देखिए आपकी स्किन डिसऑर्डर बहुत जल्दी से ठीक होने में आपको मदद मिलेगी। और ऐसे स्किन के ऊपर कौन सी आप डिटेल्स चाहते हैं कमेंट करके हमें ज़रूर बता सकते हैं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।